आपकी दिल इच्छा है चुनाव में राजनीति में जाने की। आपको क्या लगता है कि आप जो अभी जिस जगह सेट हैं, जिस जगह के अ, जिस तरीके से आपने अपना एक बेहतर प्रदर्शन किया है, बेहतर अ, कदम अ, कार्य कर रही हैं, तो लग रहा है कि राजनीति में भी अगर जाएँगी तो वैसे ही बेहतर कदम कर उठाएँगी और लोगों की जो समस्याओं हैं, उसके समाधान के लिए काम करेंगी?
हम अपना इसमें ओपिनियन क्या दें, हमारे गाँव वाले तो बहुत उत्सुक हैं इस चीज़ के लिए, लेकिन अगर ऐसा होता भी है तो ये महिला सशक्तिकरण के लिए एक बहुत बड़ा एग्ज़ाम्पल हो जाएगा।
हुँ।
ये हमारी सोच है, हमारे गाँव वालों की सोच है कि ये घर से बाहर निकल के आई है, तो सब लोग हमको बोलते हैं कि आप बोलिए कि हाँ, हमको करना है, सबकी इच्छा है।
हुँ, हुँ, हुँ।
अब अब इसके आगे हम क्या बताएँ।
चंदा जी आपको अ, जब प्रधानमंत्री जी सामने थे तो डर-वर नहीं लग रहा था? एकदम बेतहाशा बोल रही थी, अ, न उनके प्रश्नों का उत्तर भी बढ़िया सा दे रही थी, तो डर-वर नहीं लग रहा था आपको?
वो इतने अच्छे से मिले मतलब उनका व्यवहार इतना अच्छा था ना कि मन से सारा डर निकल गया।
हाँ। हाँ।
मतलब ऐसे उनकी एंट्री हुई, मतलब वो पहले तो हमारे पास नहीं आए, सबसे पहले मिलते हुए स्टॉल लगे हुए थे, चारों तरफ घूमे, फिर देखे जब हम वो लोगों से जिस तरह से बात कर रहे थे, उनके मतलब लोगों से मिलने के जो व्यवहार थे ना, उससे हमारा मन मतलब हमारे मन के अंदर का डर जो है वो निकल गया मतलब।
हुँ। हुँ, हुँ। जैसे मोदी जी सामने बैठे थे इसलिए मन में डर नहीं था, बेहत बेतहाशा जो समझ में आ रहा था।
जी, हम खुश थे, बहुत खुश थे हम, हम बहुत खुश थे उस समय कि हम इनसे मिल रहे हैं।
हाँ।
ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात थी कि हम माननीय प्रधानमंत्री जी से मिले भी और उन्होंने हमसे इतनी बातें की इतने समय तक, ये हमारे लिए बहुत बड़ी बात है भैया, गर्व की बात है हमारे लिए।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। अच्छा अ, मोदी जी ने आपसे बात की, उनकी सबसे अच्छी आपको कौन-सी बात लगी जो कि उसको जीवन में उतारेंगे अपने या उनसे ऐसी क्या मिलकर प्रेरणा आपको मिली है? कौन-सी वो बातें जो उस वक़्त आपको सबसे बेहतर लगी?
वो महिलाओं के सशक्तिकरण के बारे में बात करते हैं, उस पे प्रयास भी करते हैं और वहाँ भी वो बोले थे कि हम अ, हमारे साथ अगर हम कुछ महिलाओं के रोज़गार के लिए अगर कुछ कार्य करें तो आप उसमें हमारा साथ देंगी?
हुँ।
तो हम बोले थे कि जी सर बिल्कुल, हम आप लाइए योजनाओं को, हम प्रयास पूरी तरह प्रयास करेंगे आपका साथ देने के लिए। तो ये हमको बहुत अच्छा लगा कि वो उसमें हमारी मतलब हमारी मन की इच्छा दो जो थी उन्होंने वो जानने की कोशिश की।
हुँ, हुँ। हुँ।
तो ये हमें बहुत अच्छा लगा कि वो हम लोगों से पहले मिलते हैं, फिर हमारे मन की इच्छा जानते हैं, फिर उसी के आधार पे फिर कार्य करते हैं, मतलब योजनाएँ लाने की कोशिश करते हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो ये हमें बहुत अच्छा लगता है कि वो हमारे बीच आते हैं, हमसे मिलते हैं, ये बहुत अच्छी बात है।
अच्छा एक आप आमतौर पर आप एक किसान परिवार से हैं, आप स्वयं खेतों में काम कर रही थी।
जी।
तो एक कहा जाए कि ये एक सपने जैसा होगा जब प्रधानमंत्री मोदी जी सामने होंगे आपके।
तो सपना ही तो लग रहा था, सपने जैसा था वो वो पल बहुत ही यादगार पल है।
हुँ, हुँ।
मतलब इतनी हम कभी ज़िंदगी में सोचे नहीं थे कि हम इतने बड़े मंच पे माननीय प्रधानमंत्री जी से मिलेंगे और बातें करेंगे। ये सपना जैसा ही समझ लीजिए भैया, सपना ही है, ये बहुत बड़ा सपना हमारा पूरा हुआ है समझ लीजिए।
हुँ, हुँ, हुँ।
जो सपना हम कभी देखे भी नहीं, अगर वो सपना पूरा हो जाए तो आप सोच सकते हैं कि मन की दशा क्या हो जाएगी।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
आप सोच लीजिए कि ये सपना तो हम कभी देखे भी नहीं और बिना देखे हमारा सपना पूरा हो गया है, तो ये हमारे लिए तो बहुत बड़ी बात हो गई।
हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा, ये चयन प्रक्रिया कैसे थी? आपको कैसे अ, कहा गया था कि अ, आप प्र अ, प्रधानमंत्री मोदी के सामने जो है अपने वक्तव्य को रखेंगी, कैसे आपको सेलेक्ट किया गया था? क्या प्रक्रिया थी इसकी?
भैया देखिए, इसमें पर्सनली हमारा सिलेक्शन नहीं था, वहाँ पे बहुत सारे लोग बैठे थे, सबका आई कार्ड बना था, सबको ये बोला गया था कि आप लोगों के कि मतलब ये बोला गया था कि सबसे आके मतलब मिल घूम घूम के मिल मिल के दो मिनट डेढ़ मिनट समय देंगे।
हुँ, हुँ। आपका चयन कैसे? हाँ।
तो यही हमारे साथ भी था और सबसे मिल भी रहे थे, लेकिन मैडम आई फिर अचानक से बोल दी कि आप लखपति मैडम जी हैं तो थोड़ा सा मंच पे बोल दीजिए। तो हम कहे चलिए ठीक है, बोल देंगे, कोई दिक्कत नहीं। तो मतलब ये हमको बताया कि ज़्यादा समय मत लीजिएगा, मतलब उनको सबको समय देना है, ज़्यादा समय मत लीजिएगा, मतलब अपनी बातों को आप दो मिनट में, डेढ़ मिनट में, मतलब जो भी आपको प्रेजेंट करना है, आप अपनी जीवनी के बारे में आप डेढ़ मिनट का समय आप उसको आप चाहे जिस तरह से अपना प्रकट कर सकती हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
तो ये तो मतलब समय था कि आपको इतने समय में आपको बोलना है।
पाबंदी थी समय की।
जी, समय की पाबंदी थी। और सही बात है भैया, उतने लोग उपस्थित हुए उनसे मिलने के लिए, तो हम तो नहीं चाहेंगे कि सारा समय हम ही ले लें और सब उन पे सबका अधिकार है, सब उनसे मिले, सब अपनी बातों को रखें, सबका अधिकार है, सबके माननीय प्रधानमंत्री जी हैं तो सब उनसे मिलना चाहेंगे ना, तो हम अकेले काहे पूरा समय ले लें।
अच्छा, समय हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो समय की पाबंदी तो रहेगी सबके लिए, अगर डेढ़ डेढ़ मिनट निकालें तो भी पूरा दिन निकल जाएगा, इतनी आम जनता की भीड़ लगी थी वहाँ पे।
हुँ, हुँ। लेकिन मोदी जी इस बार काशी आते हैं, काशी का दौरा जो है इस बार कहा जाए आपके लिए एकदम अ, स्पेशल हो जाता है, एकदम एकदम अ, नए साल से पहले एक नई शुरुआत हो जाती।
बहुत स्पेशल हो जाता है, हाँ, बहुत, हाँ। नई शुरुआत हो जाती है, बहुत बड़ी बात हो गई है हमारे लिए और ये इसकी कल्पना भी हम नहीं कर सकते जो हमारा सपना पूरा हुआ है।
2023 जाते-जाते आपको एक बड़ा उपहार दे दिया।
बहुत बड़ा, बहुत बड़ा उपहार हमको दे गए माननीय प्रधानमंत्री जी, नए साल की शुरुआत से पहले ही हमको इतना बड़ा उपहार दे दिए।
हाँ। लग रहा है कि इसका असर 2024 में भी रहेगा।
अब ये तो कृपा, देखिए भैया, हम अपनी फ्यूचर के बारे में क्या बताएं, प्रेजेंट पास्ट लोग जानते हैं, प्रेजेंट लोग जो चल रहा है उसको लोग जानते हैं, फ्यूचर के बारे में लोग जानते नहीं हैं। वो अभी क्या चल रहा है, अभी दस मिनट में क्या हो जाए, इसकी किसी को जानकारी नहीं होती है।
अच्छा, चुनाव लड़ने को लेकर बहुत चर्चा होती है कि लेकिन अगर जैसे आप जैसी महिलाओं को अगर अ, अगर मान लीजिए टिकट मिलता है, आप एक महिला हैं और उस गांव की महिला हैं जो संघर्ष जीवन भर रहा है, तो नहीं लगता आप बचपन से संघर्ष देखी हैं, इस उम्र में भी आपने संघर्ष किया, खेती अभी आप बैंक अ, सखी के रूप में काम कर रही हैं और आने के बाद तुरंत खेतों में लग जा रही है, तो नहीं लग रहा है अगर मिलेगा तो उन महिलाओं के लिए बेहतर होगा जो महिलाएं हमारे जैसे जीवन को जी रही हैं?
जी। जी। जी।
आप जैसे जो जीवन जी रही हैं, अगर आपको उतारा जाएगा उस मंच पर जहाँ पर महिलाओं की समस्याओं को दूर करने की होगा, तो नहीं लग रही कि जो ज़मीनी समस्या महिलाओं की होगी वो दूर करने में आसानी होगी?
वो तो हम कर ही रहे हैं भैया, बिना कुछ किए ही वो तो उनकी हम हेल्प कर ही रहे हैं। अब अगर ऐसा कुछ होता है तो जो हम तो कर रहे हैं वो तो हम करेंगे ही।
हुँ।
हम कुछ बने या ना बने, लेकिन जो कर रहे हैं वो तो हम करेंगे। बन जाएँगे तो भी करेंगे, नहीं बन रहे हैं तो भी करेंगे। वो तो हमारा कर्तव्य है कि हम अपना जो हमारा कर्तव्य है उसको तो हम निभा ही रहे हैं।
ना
जितना हमसे हो सकता है, जितना हमसे बन पड़ता है उतना हम करते हैं उनके लिए।
लग रहा है कि नाम आपका चंदा है, रात में जब अंधेरा हो जाएगा तो उन अंधेरों में महिलाओं को रोशनी देने का काम आप करेंगी?
वो तो हम अभी भी कर रहे हैं भैया।
आने वाले समय में और बेहतर स्तर, बड़े स्तर पर करेंगी।
अगर मिलता है तो कर ही सकते हैं इसमें, सोचते अभी सोच रहे हैं, आगे भी सोचेंगे।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। अच्छा, मुख्यतः आपकी अ, कैसा जीवन चल रहा था, कैसा चल रहा है पूरा जीवन आपका, क्या-क्या समस्याएँ आ रही थी?
नहीं, जब से हम राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन से जुड़े हुए हैं ना, जितनी हमारी समस्याएँ हैं मतलब सब हम एसएचजी के थ्रू मतलब उसको पूरा करते जा रहे हैं।
हुँ, हुँ, हुँ।
तो फिर मतलब सम, समस्याएँ आती हैं, लेकिन अगर उसका निदान हो जाता है तो उसको समस्या नहीं कहा जाता है। कठिनाई सबके जीवन में आती है, तो एक तरह से आती हैं समस्याएँ, फिर निकल भी जाती हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
वो मतलब स्थिर नहीं रह जाती हैं, रुक नहीं पाती हैं कि ये समस्या बनी है तो ये कैसे होगी। मतलब उसका निवारण हमारे गांव के लोग भी अच्छे हैं, मतलब सब सब मिलजुल के मदद करते हैं, सब उसका निवारण निकालने की कोशिश करते हैं, सब सब सपोर्ट करते हैं भैया हमको, हमारा पूरा गांव सपोर्ट करता है, सब अच्छे हैं।
हुँ, हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। एक मध्यम वर्गीय परिवार से आते हैं और किसान हैं, तो लग रहा है कि जो किसानों की समस्याएं हैं, अगर हमको मौका मिलेगा तो उस पटल पर किसानों की समस्याओं और महिलाओं की समस्याओं को रखेंगे।
जी। जी। भैया देखिए, अब हम तो खेती और बैंक सखी के आगे तक कभी सोचे भी नहीं, गए भी नहीं। जितनी भी समस्याएं हमारे पास आती हैं बस बैंक को लेके या तो फिर खेती वेती के लेके आती है, तो इतनी हम पूरा करते हैं। अब इसके आगे हम कभी देखे भी नहीं हैं और इसके बारे में हम अभी कोई ओपिनियन नहीं दे सकते क्योंकि हम इसको महसूस नहीं किए हैं। जिस बातों को आप महसूस नहीं करते उसके बारे में आप क्या ही जवाब दे पाएंगे। जो हम कर रहे हैं उस उसके बारे में हम बखूबी जानते हैं, उसका हम जवाब आपको सटीक दे रहे हैं। अब वो सब हम नहीं करते तो उसके बारे में हम हमारा कोई ओपिनियन नहीं है फिर।
हुँ, हुँ, हुँ। चंदा जी, आखिरी प्रश्न ये रहेगा कि जीवन में भले ही समस्याएं आई, आपने लगातार संघर्ष किया और यहाँ तक पहुँची हैं, तो आगे महिलाओं के लिए किस तरीके से आप कदम उठाएंगी, या यही जो जीवन चल रहा है महिलाओं के जो जो उनकी आर्थिक स्थिति में जो उनको जो समस्याएं आ रही हैं आपके आसपास के गांव की महिलाओं की, या वैसे ही चलती रहेंगी या कुछ अब अलग करेंगी मोदी जी से मिलने के बाद?
जी। जी। जैसे भैया अब हमारे हाथ में तो उतना है नहीं, लेकिन जो भी सरकार की योजनाएं आएंगी हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि हमारे गांव की जो महिलाएं हैं उन यो, योजनाओं का लाभ ले सकें, हम उन तक उनको पहचाने पहुंचाने का प्रयास करेंगे।
जो उनकी समस्याएँ हैं, जैसे अभी जागरूकता कम है ना, थोड़ा सा पिछड़ा हुआ है, आप लोग देख ही सकते हैं कि गाँव है, थोड़ा पिछड़ा हुआ एरिया है। सब पहली बात कि गाँव में महिलाएँ ना पढ़ी नहीं है भैया पहले की, तो वो लोग जानती नहीं कि कौन सी चीज़ कैसे होनी है।
हम्म, हम्म।
पहले अब तो सब डिजिटल का ज़माना हो गया है, तो पहले किसी भी चीज़ के लिए आपको सहज सेवा केंद्र पे जाना पड़ेगा, ऑनलाइन कराने के बाद ही आप वहाँ पे पहुँच सकती हैं जहाँ वो आपको मिलता है। तो थोड़ी सी जागरूकता कम है, जागरूकता लाने की ज़रूरत है, उसका प्रयास हम कर रहे हैं। और देख के महिलाओं को खुद ही समझ गई हैं कि नहीं जागरूकता है, हम सहज सेवा केंद्र पे जाएंगे, अपना हक अधिकार के लिए बोलेंगे, जो उनको मिलना चाहिए, जो है योजनाएं उनका तो जो है कम से कम प्रेजेंट टाइम में उनका भी लाभ नहीं उठा पा रही है ना, जागरूक नहीं है। तो अब हमारा ये प्रयास है कि जो योजनाएं आई हैं उनका लाभ उठाएं।
हम्म, हम्म। अच्छा, अब चलते-चलते क्या प्रधानमंत्री मोदी जी से आप कहना चाहेंगी?
प्राथमिक वो हमारे बीच आए, हमको सुने, हमारा सेवापुरी जो है ब्लॉक वो पावन हो गया उनके आगमन से। और हम चाहते हैं कि वो ऐसे ही आगे हमसे, हम लोगों, आम लोगों से पहले कितने भी प्रधानमंत्री बने हैं, देखिए हम खुल के बोल रहे हैं कि कोई अभी तक गांव में आया नहीं है, लेकिन वो गांव में आए, कितनी बार आए, आम लोगों के बीच आ करके उनसे अपनापन जैसा बात किए, ये हमारे लिए मतलब ये हमको बहुत अच्छा लगा। और हम चाहते हैं कि वो अपने लोगों से जुड़े रहें, हमारी धरती से वो जुड़े रहें।
हम्म, हम्म, हम्म। धन्यवाद चंदा जी हमसे जुड़ने के लिए। निश्चित तौर पर चंदा जी हैं जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जब अपनी वक्तव्य सुनाती हैं ना, तो मोदी जी भी एकदम मंत्रमुग्ध हो जाते हैं और इनके फ़ैन हो जाते हैं। चंदा जी का जो वीडियो है वो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहा है। चंदा जी जो कि एक किसान परिवार से आती हैं और बैंक सखी के रूप में अभी कार्य कर रही हैं।